हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी, जिसे आप 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना चाशनी और बिना मावे के। और आप इसे एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। यानी ये जो मिठाई है ये बनाने में बेहद आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ले ली है। अभी हमने इसे गैस पर नहीं रखा है। सबसे पहले हम इसमें आधा कप दूध डाल देंगे। आप फुल क्रीम दूध लेंगे तो ज़्यादा बेटर है। इसके साथ ही इसमें one third cup powder sugar डाल देंगे, यानी एक चौथाई कप से थोड़ी सी ज़्यादा है। वैसे चीनी इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक कप मिल्क पाउडर डाल देंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें जितनी भी गुठलियाँ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं और जो मिल्क पाउडर है वो आपको किसी भी किराना की दुकान से या फिर अमेज़ोन से आसानी से मिल जाता है। ये देखिए, ये बढ़िया सा हमारा पेस्ट तैयार हो गया है, यानी इसमें जो मिल्क पाउडर है वो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे गैस पर रखेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। मीडियम या हाई पर आप इसे अभी ना पकाएं क्योंकि ये बहुत जल्दी जलने लग जाता है। अब इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे और देसी घी डालने के बाद वापस एक बार मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मिल्क पाउडर में फ़ैट नहीं होता है तो इसलिए आपको यहाँ पर देसी घी डालना ज़रूरी है, तभी आपकी मिठाई बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट बनती है। और हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर ही हम इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। ये देखिए, जब ये थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो गया है तो आप इसको लगातार चलाएं और जो किनारों पर भी जो मिल्क पाउडर जम जाता है ना, उसको भी इस तरीके से स्क्रेप करते हुए बीच में डालते जाएं। इस मिठाई को बनाना इतना आसान है कि अगर आप बिगिनर हैं या आपको कुकिंग ज़्यादा नहीं पसंद या नहीं आती, तब भी आप इस मिठाई को आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि इसमें ना तो कोई चाशनी बनाने का झंझट है, ना कोई एक तार दो तार टेस्ट करना है। बस यही एक टाइम है जब आपको बस इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाना है। बस यही पाँच से छः मिनट की मेहनत है। उसके बाद तो इस मिठाई को बनाना बेहद आसान है। और जब ये हल्का सा गाढ़ा हुआ है तो मैं इसमें यहाँ पर अब एक कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का चूरा डाल रही हूँ। सबसे पहले मैंने आधा कप डाला है। आधा कप नारियल का चूरा डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से हम इसमें आधा कप नारियल का चूरा और डाल देंगे। ये सूखा नारियल का बुरादा है जो आपको मार्केट में किसी भी किराने की या पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाता है। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और इसे लगातार इस तरीके से चला लेंगे, यानी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें फ्लेवर के लिए हम एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल रहे हैं। साथ ही दो से तीन बूंद केवड़ा एसेंस डाल रही हूँ। अगर आपके पास केवड़ा जल है या रोज़ वाटर है तो आप वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप इस मिठाई को केवल इलायची पाउडर के साथ भी बना सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट बेहद शानदार आता है। इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप नोटिस करेंगे कि नारियल का चूरा डालने के बाद ये जो मिक्सचर है बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है और इसका जो टेक्सचर है वो भी बहुत बढ़िया हो जाता है।
अगर आपको डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का चूरे का फ्लेवर नहीं पसंद तो आप यहाँ पर काजू का पाउडर भी डाल सकते हैं, यानी जो काजू को ग्राइंडर जार में हल्का सा ग्राइंड कर लीजिए, उसके बाद इसमें डालेंगे तो वो आपका काजू की मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो वो आपकी चॉइस है, आप चाहें तो यहाँ पर नारियल का चूरा डाल दीजिए या फिर काजू का पाउडर डाल दीजिए। नारियल का चूरा डालने के बाद हमने इसे दो से तीन मिनट और पका लिया है और ये देखिए जो मिक्सचर है अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब हम इसे चेक करने के लिए इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, इसे इस तरीके से हथेली पर रोल करेंगे तो देखिए हाथ पर नहीं चिपक रहा है, तो इट मीन्स हमारा ये मिक्सचर तैयार हो गया है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे इस प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी सेट करने की ट्रे है तो आप उसमें डाल दीजिए या फिर आप इस तरीके से सिंपल प्लेट में डालिए, उसको इस तरीके से स्पैचुला से फैला दीजिए। अब आप एक स्पैचुला या फिर कटोरी की मदद से इस तरीके से ऊपर से हल्का हल्का प्रेस कर दें और किनारों से भी इसे अंदर की तरफ करते जाएंगे ताकि एकदम से स्मूथ हो जाएगा, ऊपर से भी और साइडों से भी। अब इसे गार्निश करने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा चांदी का वर्क लगा रही हूँ, आप चाहें तो इसे ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा दिया है और अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप इसे छोटे या बड़े अपनी मनपसंद पीसेस में कट कर सकते हैं। और लीजिए हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई तो बनकर तैयार हो गई है। ये मैं इसके किनारे आपको दिखाती हूँ पहले, ये देखिए लग रही है ना एकदम टेस्टी, एकदम से मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बनी है। तो अब मैं इसे जल्दी से सर्व कर लेती हूँ। आप इसे किसी भी खास त्यौहार पर बनाइए, रक्षाबंधन, दिवाली या फिर किसी भी त्यौहार पर आप इसे बनाएंगे ना तो बनाने में टाइम बिल्कुल नहीं लगता है, लेकिन इसका टेस्ट बेहद शानदार है। अचानक मेहमान आने वाले हों या आपका मीठा खाने की क्रेविंग हो तब आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
और इतने मिक्सचर से हमारी 300 ग्राम मिठाई बनकर तैयार हुई है।
तो फ्रेंड्स मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। अब कल मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.